दोस्तों, एक बार फिर से आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है M Tech यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, अगर आप लोग भी अपने नोटिफिकेशन बार में अपना खुद का फ़ोटो लगाना चाहते हैं तो आप लोगों को बने रहना होगा इस वीडियो के आखिरी तक। दोस्तों, प्ले स्टोर पर जितने भी नोटिफिकेशन बार में फ़ोटो लगाने वाला ऐप है, वो सारे ऐप हम लोग से सबसे पहले पैसे वसूल करते हैं, उसके बाद ही हम लोगों को अपने नोटिफिकेशन बार में फ़ोटो लगाने देता है। पर आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के लिए एक ऐसा फ्री का एप्लीकेशन लेकर आया हूं जिसका यूज करके आप बिल्कुल फ्री में अपने नोटिफिकेशन बार में अपना खुद का फ़ोटो लगा सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं। तो अगर आप लोग भी फ्री में अपना खुद का फ़ोटो नोटिफिकेशन बार में लगाना चाहते हैं तो आपको सबसे पहले अपने मोबाइल में एक फ्री वाला एप्लीकेशन इंस्टॉल करना होगा जिसका नाम है वन शेड। ये एप्लीकेशन आप लोग अपने मोबाइल में फटाफट इंस्टॉल कर लीजिए। अब चलिए इसको ओपन करके बारीकी से सीख लेते हैं कि कैसे अपने नोटिफिकेशन बार में अपना खुद का फ़ोटो लगाते हैं। तो चलिए इस पर क्लिक करते हैं। जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो हम लोग के सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। दोस्तों, यहाँ पर नीचे हम लोगों को चार ऑप्शन देखने को मिलता है। लेआउट है, कलर है, एक्स्ट्रा है और इसके बाद it's finger है। तो हम लोगों को सबसे पहले इस कलर वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन हम लोगों को देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पर आप अपने नोटिफिकेशन बार का बैकग्राउंड चेंज कर सकते हैं। बहुत सारे कलर दिए हुए हैं, तो अगर आप चेंज करना चाहते हैं तो चेंज कर सकते हैं। सबसे ऊपर कस्टम बैकग्राउंड इमेज का ऑप्शन मिलता है, तो इस पर क्लिक करके हम लोग सीधे अपने मोबाइल के गैलरी में जाकर कोई भी फोटो को सेलेक्ट करके आप लोग अपने नोटिफिकेशन बार में सेट कर सकते हैं। चलिए मैं इस फोटो को सिलेक्ट करता हूं। अब इसको हम अपने नोटिफिकेशन बार में लगाना चाहते हैं तो सिंपली सिलेक्ट पर क्लिक कर देंगे। अब दोस्तों मेरे नोटिफिकेशन बार में यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं उस लड़की का इमेज सेट हो गया है। तो इस तरीके से आप लोग अपना खुद का फोटो अपने नोटिफिकेशन बार में लगा सकते हैं। अगर आप बैकग्राउंड कलर को चेंज करना चाहते हैं तो वो भी आप लोग यहाँ से कर सकते हैं। यहाँ से आप जो कलर सिलेक्ट करेंगे वही कलर आपका बैकग्राउंड बन जाएगा। जैसे मैं चलिए आप लोग को अभी दिखाता हूँ। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं जो बैकग्राउंड कलर है वो अब चेंज हो चुका है। तो इस तरीके से आप लोग बैकग्राउंड भी चेंज कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों हम लोगों को सिंपली बैक आ जाना है। अब दोस्तों यहाँ पर एक लेआउट का ऑप्शन मिलता है, तो इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ से हम अपने आइकन को चेंज कर सकते हैं। जैसे यहाँ पर है क्विक सेटिंग आइकन शेप, तो यहाँ से हम अपने आइकन को चेंज कर सकते हैं। यहाँ पर सर्किल है, सर्किल आउटलाइन है, सर्किल ग्रेड लाइन है, इसके बाद सर्किल होलो है, इसके बाद स्क्वायर है। तो आप जैसे अपने आइकन को रखना चाहते हैं वैसा यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। इस तरीके से रखना चाहते हैं तो इस तरीके से रख सकते हैं, राउंड में रखना चाहते हैं तो राउंड में रख सकते हैं। यहाँ पर कई सारे ऑप्शन दिए हुए हैं।
तो इस तरीके से रखना चाहते हैं तो इस तरीके से आप लोग रख सकते हैं। जैसे मैं चलिए आप लोगों को यहाँ पर दिखा देता हूँ। अब आप लोग देख सकते हैं मेरा जो आइकन है बिल्कुल उसी तरीके से बदल गया है। तो आप अपने नोटिफिकेशन आइकन को भी चेंज कर सकते हैं। यहाँ पर बिग क्लॉक पोजीशन भी दिए हुआ है, तो इस पर क्लिक करके आप लेफ्ट, सेंटर या फिर राइट ऐसे करके रख सकते हैं। तो I hope दोस्तों कि आप लोगों को यह वीडियो पसंद आया होगा। दोस्तों वीडियो पसंद आया हो तो आप मेरे वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर ठोक दीजिएगा। फिर से मिलेंगे नए टेक्निकल वीडियो के साथ, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।